दोजार सोला की है गुलाब यादो जंजारपूर का मेले था इसने अपने आवास पर मुझे ये कहते हैं बुलाया कि मैं आपको महिला राजयायोग में मिंबर बनाऊंगा आप मेरे आवास पर अपना रिज्यूम ले करके आईए वहां जाने के बाद इसने गन पॉइंट मेर साथ रेप किया इसके बाद ये मुझे मैं उसी समय करने जा रही थी लेकिन इसने बोला कि मैं आपसे आफिसली साधी करूंगा मत कीजिए मैं आपको सारा राइप दूंगा आप वेट कीजिए मैं अपनी फर्स्ट वाइफ को वेट दिवोर्स दे करके आपसे ऑफिसली आई है वहाँ ये संजीवंस के साथ मुझसे मिले मेरे साथ खाने पीए कि चीजों में नसीली चीज़े मिला करके इन लोगों ने दोनों ने गैंग रेप किया और इसके बाद लगातार सोसन करने लगे कि तुम्हारे निवट फोटो हैं हमारे पास अगर तुम्हारे अमार सब्सक्राइब करने लिए इसका जन्म हुआ फिर इसको इसके बार लगाता रही लोग धंकी देन लगे ऐसे मार देंगे वैसे मा धंकियां तो आज भी मिल रही हमें कि हम नयारिक परकिया पूरी नहीं होने देंगे इसी बीच हम आपके साथ कोई भी घटना कर देंगे हमारी कोई हैसियत नहीं उनके सामने यह प्रभावसाली लोग है यह मा बच्चे को मार करके गंगा में डाल देंगे लास तक नहीं मिलेगी तमाम धंकिया इधर उदर से देते रहते हैं हम एडमिशन के लिए संजीवहन से मिलना चाहें इनके आवास पर गए अभी कुछ दिन पहले एक सब्ता पहले गए होंगे तो यह उल्टा हमको अपने लोगों से धंकी दिल्वाने लगे फोन करके कि हमारे आवास पर आओगी तो हम उल्टा केस करके तुमको करवा देंगे हम सिर्फ उनको जानने के लिए कि आप हैं या नहीं है वह फोन करके हमको कई बार बोलें उनकी रिकॉर्डिंग्स भी हमारे साथ लेकिन हम वह रिकॉर्डिंग मीडिया में नहीं देना चाहा रहें जरुद पड़ी तो हम उस रिकॉर्डिंग को माननी यह उ पर कि केस को किसी तरह से वापस लिया जाए वीच में हमसे कॉंटेक्ट भी किये फोन पर बाते किये आरियन को एक्सेप्ट कर रहे हैं और लेकिन ऑफिस्यली नहीं आ रहे हैं एक बच्चे का जीवन उसके फादर के बिना अनफिस्यली तरीके से जो खाली बंद कमरे में कह आने के लिए बेटा है ति ओफिस्यली होनी चाहिए परस्नली तो नहीं कि आप बंद कबरे में आकर मेरा बेटा है आप हम सांथ हम सांथ हम नया की लड़ाई लड़ रहे हैं हमको अपने बेटे का लिगल राइट चाहिए और यह संजी वह एडमिट कर रहे हमको जरुत उसके साथ तो जो लिगल प्रोसीडिंग में होता है उसको सजा होनी चाहिए रेप केस में लेकिन बच्चे का तो लिगल राइट उसके फादर सी मिलेगा ना उसके डियने टेस्ट प्रपर चेक होगा जो फादर होंगे वह ही से मिलेगा और यह चीज़ संजी हमसे करेंगे और यह नहीं किया इसके बाद यह बात्चित बंद कि हाई कोट में केस पेंडिंग था और उसके बाद से फिर कोई बात नहीं हुई हमारी उसका बकायदा लगा हुआ है मेरे फाइल में रिपोर्ट लगा हुआ है पूने के बाद भी ये लगातार मुझे ब्लैकमेल करके गुलाब यादा हूं और हमेशा संजीवंस के साथ मिलता था किसी भी होटल में जैसे ली मेरेडियन और भी मैंने कई होटलों का नाम ले रखा है मेरे कंप्लेंट में है वो सारी चीज़ें किस चीज़ का मेरा गाहितरी यादव यहां मैं बाइप्रोफेशन एड्वोकेट हूं आज भी आवाज उठाने के बाद जबकि मेरा बच्चा है उस समय सिर्फ मैं थी अब मेरे बच्चे को कोई फ्यूचर देखना आवाज मैं तो वह लगाता मैं वहीं बतारी को लगातार मुझे डरा कर धंका करके और मेरे न्यूट फोटो है उसके पास गुलावयादों के पास अब डर खतम हो गया तभी हम आप लोग के सामने आए हुए अब तो मारने की धंकी देरा फिर कभी हम पटना में हमको धंकी रहता है कि हम पटना में न रहे हमको कभी भी हत्या कर दी जाएगी हमारी है कि मजबूरी थी हमारा न्यूट फोटो रखा हुआ हमको बारवर ब्लैक मैल कर रहा था विलकुल बदनामी कड़त हम वकालत किये हुए है लेकिन जो इस तरह से अभी भी पता है लालीट एक मुझे नाम याद है बाकी और भी स्टाफ थे जिनका नाम मुझे याद नहीं है अगर अब उसका क्योंकि सर्वेंट है तो वो तो स्टेट्मेंट देगा नहीं लेकिन लालीट से सिंदूर मंगवाया था और लगाया मुझे गुलाव याद हो बोला कि मैं कुछ दिन बाद डिवोर्स की परक्रिया जब पूरी हो जाएगी को डिवोर्स तुरंट तो होता नहीं दो चार शे मिन लगेंगे इसके बाद मैं आफिस आली आप से साधी करूंगा इस वजह से मैं एट टाइम एफ आयार करने उसमें नहीं गई उसने जहां सा दिया इसके बाद लगातार सोचन किया जब बच्चा हुआ तो यह घुलाव यादर को दोनों बहुत हारे की उसमें पहली बाद गुलाव यादो बच्चा के ओकी संजीव हंसका है इस मैं डियने टेस्ट की बार बार मांग कर रही हूं इसलिए मैंने केस फाइल किया था जो आपको पूरा हिस्ट्री बताई अभी मैं केस का यह सिविल कोट मैंने फाइल किया सिविल कोट तो पहले तो जांच आदेश किये कि इसमें जांच शुरू हुई जांच की रिपोर्ट लगने के बाद क्योंकि घटना चार साल की पुरानी थी इसके बाद फाइल होता तो काईदेश इसमें फाइल होना चाहिए था लेकिन सिविल कोट प्रभाव साली लोगों के प्रभाव में आकर किस इंफ्लूएंस में आकर यह तो मानने एसी जम दानापूर जाने यह आदेश कर दिये कंप्लेंड का जिसका मैंने आवेदन ही नह विक्टीम को पुलाया डिशने नहीं इस वजह से हम करते हैं उसको कि मैं रहे जिंदा है और हम लड़ रहे है कि आप यह जो खारीज किये यह इतना इतनी जल्दवाजी क्या थी कैसे खारीज कर दिये कंप्लेंट कैसे ट्रिट हो गया यह जाँच पूरा की दिये जाँच का जो पुलिस रिपोर्ट लगाती है पूरा रिपोर्ट आने दीजिए इसके बाद बच्चे का डिये ने अच्ट क्याने लिए लेकिन जल्द सव लिजनेबल टाइम जितना जल्द हो सके हैं एक महीने दो महीने जो भी जितना जल्साइन अधि हमारे सेने डॉकेट हैं यह गलाब क्योंकि इस केस करने के बाद संजी एक्टिव हुए इस केस कर चार साल से संजी जब मैं प्रेगनेंट थी जब बच्चे का जन्म हुआ मैंने उस समय कॉंटेट करने की कोशिश की क्योंकि वहां दिल्ली में इसका बर्थ हुआ है साली मारबाग में तो वहां बच्चे का अधारकार तुरंट बर्थ के बाद ही बनता है आपको फादर का अधारकार चाहिए होता है मैंने contact किया, इन्होंने मेरा number block कर दिया, चार साल तक मेरे से बात नहीं किये, जब पिछली बार मैंने case किया, दाना परसीविल कोड में और आप media वालों के सामने मैंने अपनी बात रखी, इसके बाद ये मुझे call किये, मेरे से continue बात करने लगे, अब इनको डर होगा कि भाई झाल